नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका बिहार समाचार में। तो चलिए बिहार की 10 प्रमुख बड़ी खबरों के बारे में जानते हैं। तो खबरों की ओर रुख करने से पहले आपसे अनुरोध है कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं ये हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, और अगर आपके मन में कोई सवाल है तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछें, और वीडियो अगर अच्छी लगे तो एक लाइक अवश्य करें। सीएसबीसी ने बिहार पुलिस और होमगार्ड में कांस्टेबल भर्ती की लिखित परीक्षा की नई तिथि जारी की। केंद्रीय चयन पार्षद ने बिहार पुलिस में कांस्टेबल ड्राइवर भर्ती परीक्षा की नई तिथि घोषणा कर दी है। आधिकारिक नोटिस के मुताबिक अब बिहार कांस्टेबल ड्राइवर भर्ती की लिखित परीक्षा 3 जनवरी 2021 को आयोजित होगी। पहले परीक्षा का आयोजन 14 अक्टूबर को होना था। होमगार्ड में सिपाही के पाँच सौ इक्यावन पदों पर भर्ती की परीक्षा की तिथि की घोषणा कर दी गई है। ये परीक्षा 24 नवंबर को आयोजित होगी। विधानसभा चुनाव को मद्देनजर परीक्षा केंद्र उपलब्ध नहीं होने के चलते इन्हें स्थगित कर दिया गया था। एडमिट कार्ड परीक्षा से एक सप्ताह पहले जारी किए जाएंगे, जिसे C S B C dot N I C dot in से डाउनलोड किया जा सकेगा। बिहार पुलिस में चालक सिपाही के 1722 पदों और होमगार्ड में सिपाही के पाँच सौ इक्यावन पदों पर भर्ती होनी है। ये परीक्षाएं क्रमशः 14 और 18 अक्टूबर को होनी थी। छठ महापर्व पर पटना नगर निगम की खास पहल, घर घर पहुंचाया जा रहा है गंगा जल। बिहार में छठ महापर्व को लेकर अलौकिक नज़ारा देखने को मिल रहा है। राजधानी पटना के घाटों को सजाया गया है। दूसरी तरफ जिला प्रशासन और नगर निगम ने खास पहल की है। छठ महापर्व पर राजधानी पटना में श्रद्धालुओं के दरवाजे तक गंगाजल पहुंचाया जा रहा है। आस्था के महापर्व छठ को देखते हुए पटना नगर निगम के साथ ही जिला प्रशासन ने भी खास तैयारियां की है। देश और बिहार में जारी कोरोना वायरस संकट को देखते हुए खास गाइडलाइंस भी जारी की गई है, जिसमें अर्घ के दौरान पानी में डुबकी न लगाएं, घाट पर वाहनों की आवाजाही पाबंदी, व्रती और श्रद्धालु गहरे पानी में जाने से बचे, सभी के लिए मास्क का प्रयोग सबसे जरूरी, साथ ही सोशल डिस्टेंसिंग की हिदायत। बिहार के लोगों के लिए गुड न्यूज, 10 दिसंबर को होगा राज्य के तीन बड़े पुलों का उद्घाटन, जाम से मिलेगी राहत। बिहार के लोगों के लिए एक अच्छी खबर आई है। राजधानी पटना को जाम से जल्द राहत मिलने वाली है। कोइलवर पुल, एम्स दीघा एलिवेटेड पुल एवं एग्जीबिशन रोड लिंक पुल को ट्रायल बेसिस पर गुरुवार को खोल दिया गया। इसके अलावा आर ब्लॉक दीघा फोरलेन सड़क भी जल्द चालू हो जाएगी। इस बात की जानकारी पथ निर्माण सहित कला संस्कृति एवं युवा विभाग के मंत्री मंगल पांडे ने गुरुवार को दी। बिहार सरकार में पथ निर्माण मंत्री मंगल पांडे ने जानकारी देते हुए कहा है कि राज्य के तीन महत्वपूर्ण पुलों को आवागमन के लिए ट्रायल बेसिस पर गुरुवार को खोल दिया गया है। इसमें छह लेन वाले कोइलवर पुल, एम्स दीघा एलिवेटेड पुल एवं एग्जीबिशन रोड लिंक पुल शामिल है। कोइलवर पुल पर ट्रायल के तौर पर परिचालन शुरू शुरू किया गया है। उन्होंने कहा है कि 10 दिसंबर को इन पुलों का विधिवत उद्घाटन किया जाएगा।
Bihar के युवाओं के लिए एक और अच्छी खबर सामने आ रही है। बेरोजगारों को Nitish Kumar दे सकते हैं नौकरी। सभी विभागों में संविदा कर्मियों की मांगी गई सूची। Bihar सरकार ने विभिन्न महकमों में कार्यरत संविदा कर्मियों की सूची मांगी है। सामान्य प्रशासन विभाग ने इस आशय का एक पत्र सभी अपर मुख्य सचिव, विभागीय प्रधान सचिव एवं सचिव को भेजा है। पत्र में सभी संवर्ग में कार्यरत संविदा कर्मियों की संख्या, स्वीकृत पद एवं खाली पदों की संख्या की जानकारी देने को कहा गया है। इसमें रिटायर्ड लोगों को समायोजन किए जाने की संख्या नहीं देने को कहा गया है। सरकार की इस पहल को Bihar विधानसभा चुनाव से सबसे अहम मुद्दों में से एक बेरोजगारी से जोड़कर देखा जा रहा है। माना जा रहा है कि Nitish Kumar की सरकार ने रोजगार के मुद्दे पर कवायद शुरू कर दिया। बताया जा रहा है कि विभागवार पदों की भरने के लिए जल्द ही विज्ञापन जारी किया जा सकता है। विधान परिषद के नवनिर्वाचित सदस्यों का शपथ ग्रहण 22 नवंबर को होगा आयोजन। Bihar विधान परिषद के नवनिर्वाचित सदस्यों का शपथ ग्रहण 22 नवंबर को होगा। परिषद के कार्यकारी सभापति अवधेश नारायण सिंह नवनिर्वाचित सदस्यों को शपथ दिलाएंगे। Bihar विधान परिषद के स्नातक और शिक्षण निर्वाचन क्षेत्र में हाल ही में नए सदस्य निर्वाचित हुए हैं और उन्हीं का शपथ ग्रहण समारोह आयोजित किया जाएगा। 22 नवंबर को दोपहर साढ़े बारह बजे से विधान परिषद सभागार में शपथ ग्रहण समारोह का आयोजन होगा। इस मौके पर Bihar के मुख्यमंत्री Nitish Kumar समेत अन्य मंत्री विधायक भी मौजूद रहेंगे। विधान परिषद की तरफ से शपथ ग्रहण समारोह का कार्यक्रम जारी कर दिया गया है। तेईस नवंबर से शुरू हो रहे Bihar विधानसभा के सत्र के ठीक पहले नवनिर्वाचित सदस्य का शपथ लेंगे। कोरोना के कारण विश्व प्रसिद्ध सोनपुर का मेला रद्द, मंत्री रामसूरत राय ने दिए आदेश। कोरोना का असर इस बार कई पर्व त्योहारों के आयोजनों पर देखने को मिल रहा है। इसी कड़ी में सोनपुर मेला के लगने पर सरकार ने रोक लगा दी है। Bihar में गठित नई सरकार के भूमि सुधार एवं राजस्व मंत्री रामसूरत राय ने साफ तौर पर कह दिया है कि इस साल कोरोना को लेकर जैसे श्रावणी मेला के साथ साथ गया पितृपक्ष मेला नहीं लगा, वैसे ही विश्व प्रसिद्ध हरिहर क्षेत्र का सोनपुर मेला भी नहीं लगेगा। साथ ही मंत्री ने कहा कि इसकी भरपाई अगले साल के मेले में की जाएगी और अगले साल खूब धूमधाम के साथ इस मेले का आयोजन किया जाएगा। आपको बता दें कि एशिया का सबसे बड़ा पशु मेला के नाम से प्रसिद्ध हरिहर क्षेत्र में कई संप्रदायों के लोगों की आस्था जुड़ी है। इस क्षेत्र से सबसे बड़े पशु मेला होने का गौरवशाली इतिहास जुड़ा है। इस मेले में आस्था, लोक संस्कृति और धार्मिक पहलू का समागम होता है। लोक संस्कृति और आस्था से जुड़े इस मेले का शुभारंभ कार्तिक पूर्णिमा के दिन होता है, जो कि एक महीने तक अनवरत चलता रहता है। इस मेले में देश विदेश के दर्शकों को आने का सिलसिला चलता रहता है, लेकिन इस साल कोरोना के ने न दर्शकों के साथ व्यापारियों को भी मायूस कर दिया है।
बोले अशोक चौधरी, हम तेजस्वी नहीं हैं कि झूठा कमिटमेंट कर दें, Bihar के युवाओं को हम देंगे सरकारी नौकरी। Bihar के नए मंत्रियों में विभागों का बंटवारा हो चुका है, जिसके बाद सभी मंत्रियों ने अपना कार्यभार भी संभाल लिया है। इसी कड़ी में आज नवनियुक्त भवन निर्माण मंत्री अशोक चौधरी ने Bihar के युवाओं को नौकरी देने की बात कही है। साथ ही नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव को झूठा कमिटमेंट करने वाला बताया है। अशोक चौधरी ने कहा है कि एक व्यक्ति के लिए इतना सारा विभाग देखना संभव नहीं है। हम संगठन के आदमी हैं, उसी पर ज़्यादा फोकस करते हैं। इतने विभाग लेकर संगठन देखना मुश्किल है। उन्होंने आगे कहा है कि भवन विभाग पहले भी हम देख चुके हैं। वहीं रोजगार को लेकर उन्होंने कहा कि हम तेजस्वी यादव नहीं है कि झूठ झूठ कमिटमेंट कर दें। उन्होंने फिर कहा, तीन चार महीने में संभव नहीं है, लेकिन छः आठ महीने में रोजगार के अवसर हम लाने का काम करेंगे। उन्होंने कहा है कि Nitish Kumar का चेहरा भरोसे का चेहरा है। Nitish Kumar ने इस जनता को कमिट किया है। वहीं उन्होंने सात निश्चय टू को लेकर भी बात की और कहा कि युवा शक्ति में स्किल डेवलपमेंट लाने का काम किया जाएगा। जो लोग ट्रेंड हैं उनके लाइवलीहुड को बेहतरीन करने का भी फोकस किया जाएगा। ढाई हजार जवान संभालेंगे सुरक्षा की कमान, पांच स्थायी थाने बने। छठ के मौके पर सुरक्षा के लिए 2500 जवान लगाए गए हैं। पांच अस्थायी थाने बनाए गए हैं। दीघा, हल्दी, छपरा व उलार के पास पास एक एक घुड़सवार टीम को तैनात किया गया है। मोकामा से मानेर तक एनडीआरएफ एवं एसडीआरएफ की 10 टीमों को लगाया गया है। बख्तियारपुर, बाढ़, मोकामा में एसडीआरएफ को जिम्मा दिया गया है, जबकि दीदारगंज में से मानेर तक स्थित घाटों पर सात टीमों को लगाया गया है। एनडीआरएफ व एसडीआरएफ के करीब 500 जवान लगाए गए हैं। छठव्रतियों के साथ किसी तरह की अनहोनी होने पर छः वाटर एम्बुलेंस भी हैं। वहीं 150 मोटर बोटों के साथ दानापुर पीपापुल घाट से patna सिटी भट्टा घाट तक गंगा नदी के घाटों पर तैनात की गई है। गांधी घाट पर एनडीआरएफ ने अस्थायी हेडक्वार्टर बनाया है। patna में डेंगू का कहर, 24 घंटे में 17 लोग आए चपेट में, अब तक 242 लोग डेंगू से हो चुके हैं पीड़ित। डेंगू का कहर थमने का नाम नहीं ले रहा है। patna में पिछले 24 घंटे में 17 लोगों में डेंगू पाया गया है। प्रदेश में अब तक इसकी चपेट में आने वालों की संख्या 348 हो गई है, जबकि patna में 242 लोग अब तक डेंगू के चपेट में आ चुके हैं। डेंगू के संक्रमण का दायरा दिन प्रतिदिन बढ़ता जा रहा है। मंगलवार को patna में 225 लोगों में संक्रमण था, जो 24 घंटे में ही बुधवार को 242 हो गया। प्रदेश में भी मरीजों की संख्या बढ़ रही है। अब तक Bihar में डेंगू के 348 मरीज मिले हैं। कोरोना काल में डेंगू काफ़ी खतरनाक हो सकता है, ऐसे में सुरक्षा को लेकर हमेशा अलर्ट होना होगा। patna मेडिकल कॉलेज के कोरोना नोडल अफसर डॉक्टर पीएन झा का कहना है कि कोरोना और डेंगू दोनों से बचाव के लिए सावधानी जरूरी है। अगर मच्छरों से बचा जाए और सोशल डिस्टेंसिंग व मास्क को लेकर गंभीरता से काम किया गया तो खतरा कम होगा। patna में बढ़ते मामले को लेकर उन्होंने कहा, जब तक ठंड तेज नहीं होगी तब तक इस पर नियंत्रण मुश्किल है, ऐसे में बचाव करें।
शहर के मौसम में ठंडक का असर, आज से शहर में भी हो सकता है पहाड़ों पर बर्फबारी का असर। शहर के मौसम में ठंडक का असर दो दिनों में नजर आने लगेगा। पहाड़ों पर होने वाली बर्फबारी का असर गुरुवार को शहर में दिखेगा। मौसम विभाग ने शुक्रवार को हवा तेज होने की बात कही है। बुधवार को शहर के दिन और रात के तापमान में 9 डिग्री का भी अंतर नहीं रहा। मौसम विभाग की माने तो शहर में नमी की मात्रा ज़्यादा होने पर तापमान में यह हालत बने हैं। नमी ज़्यादा होने से हवा की रफ्तार कम हुए है। धूप भी इसीलिए तल्ख रही। मौसम विभाग का दावा है कि शुक्रवार में अधिकतम और न्यूनतम तापमान का अंतर 14 डिग्री तक बढ़ जाएगा। तापमान का अंतर बढ़ने से ही शहर में ठंड भी बढ़ेगी। बिहार कृषि विश्वविद्यालय के मौसम वैज्ञानिक डॉक्टर वीरेंद्र कुमार ने बताया कि अभी बंगाल की खाड़ी की ओर से नमी आई है, लेकिन नमी की मात्रा अधिक नहीं है। इससे अगले दो दिनों में नमी की मात्रा नहीं बढ़ेगी और ठंड बढ़ने लगेगी। तो आज की सुर्खी में बस इतना ही। बिहार से जुड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बने रहें हमारे साथ। धन्यवाद।